राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Nitin Deol में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं गेहूं की फसल में दूसरी सिंचाई पर क्या करें जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा कल्लों की संख्या बढ़ सके और ये जैविक जैविक तरीके से हो और जो हमारी गेहूं की ग्रोथ है यह भी अच्छे से बढ़े और जो हमारी गेहूं पीली पड़ रही है वह पीली भी ना पड़ पाए, जिससे कि हम एक अच्छा उत्पादन ले सकें। तो किसान भाइयों, आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। ये मैं आपको एक जैविक तरीका बताऊंगा जिससे कि आप अपने गेहूं की ग्रोथ भी बढ़ा सकते हैं, कल्लों की संख्या भी बढ़ा सकते हैं और आपको इसके अंदर ज़्यादा खर्च भी नहीं आएगा। यदि मैं खर्चे की बात करूं तो आपको लगभग एक एकड़ खेत के अंदर मात्र सौ से डेढ़ सौ रुपये का खर्चा इसमें आने वाला है। सौ से डेढ़ सौ रुपये का खर्च यदि आप करते हैं और अच्छी तरह से जो मैं आपको बताता हूँ इसे आप समझते हैं तो आप मात्र सौ से डेढ़ सौ रुपये में एक एकड़ गेहूँ के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा कल्लों की संख्या बढ़ा पाएंगे और एक ज़्यादा मुनाफा आप कमा पाएंगे। जो आपकी गेहूँ है इसकी ग्रोथ भी अच्छे से होगी, जो पीली पड़ रही है पीली भी पड़नी बंद हो जाएगी और आप एक अच्छा उत्पादन ले पाएंगे। शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक, गेहूं की फसल में ऐसा क्या करें जिससे कि कल्ले ज़्यादा हो सकें, ग्रोथ ज़्यादा हो सके और उत्पादन भी बढ़ाया जाए। किसान भाइयों, इसके लिए आपको क्या करना है, आपको वेस्ट डिकम्पोजर लेना है। वेस्ट डिकम्पोजर कहाँ मिलेगा, इसके लिए मैं नीचे लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से वेस्ट डिकम्पोजर को ऑर्डर कर सकते हैं। किसान भाइयों, वेस्ट डिकम्पोजर मात्र बीस रुपये का आपको मिल जाता है। बीस रुपये का वेस्ट डिकम्पोजर आपको लेना है। दो सौ लीटर पानी के अंदर आपको वेस्ट डिकम्पोजर डाल देना है और उसके अंदर आपको लगभग दो से ढाई किलोग्राम गुड़ की मात्रा भी आपको डालनी होगी और इसे आप सुबह और शाम डेली घुमाएं। छः से सात दिन के अंदर आपका ये जो घोल है ये बन करके तैयार हो जाता है। उसके बाद इस 200 लीटर जो आपका ये घोल तैयार होता है, इस घोल को आपको जब आप अपने खेत के अंदर सिंचाई करेंगे तो सिंचाई करते समय इस घोल को अपने खेत के अंदर आपको चला देना है। जब आप इसे चलाएंगे तो इसके चलाने के लगभग चार से पाँच दिन के बाद आपको अपनी मिट्टी के अंदर अलग ही नज़ारा दिखाई देने लगेगा। आपकी जो गेहूं की उर्वरता क्षमता है, जो आपकी मिट्टी की उर्वरता क्षमता है, इसे ये बहुत तेज़ी के साथ बढ़ाएगा और आपकी जो गेहूं की ग्रोथ है ये भी बढ़नी शुरू हो जाएगी और कल्लों की संख्या भी बहुत ज़्यादा दिखाई देनी शुरू होगी आपको। और जो आपकी गेहूं की ग्रोथ है यह भी बहुत तेज़ी के साथ बढ़ेगी। किसान भाइयों, इस घोल में से आपको उसके बाद में 20 लीटर पानी बचा लेना है, यानी कि 180 लीटर पानी ही आपको इसके अपने खेत के अंदर चलाना है। 20 लीटर पानी के अंदर आप दोबारा से दो किलो गुड़ डाल दें और इसमें फिर पानी आप पूरा भर दें और इसी तरह से अपने खेत के अंदर हर दसवें दिन, हर पंद्रहवें दिन आप इसे चलाते रहें। इससे आपकी जो मिट्टी की उर्वरता क्षमता है ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और आप एक अच्छे किसान बन पाएंगे, वो भी बहुत ही कम पैसों में। आपको अपने खेत के अंदर यूरिया, एन पी के इन्हें डालने की बहुत कम मात्रा आपको इनकी देनी होगी और आप एक अच्छी खेती इससे कर पाएंगे। उम्मीद है आपको मैं एक सही और एक अच्छी जानकारी दे पाया हूँ। यदि इससे रिलेटेड आपके कुछ प्रश्न हों, कुछ सवाल हों तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको पूरे जवाब देने की कोशिश करूंगा। और आप मेरे WhatsApp नंबर पे भी मुझे मैसेज कर सकते हैं। किसान भाइयों, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।